हेलो नमस्कार दोस्तों, Kanhaiya GS World में आपका स्वागत है। दोस्तों आज है 21 जून और 21 जून को ही मनाया जा रहा है पूरे विश्व में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस यानी कि International Yoga Day. इस वीडियो में हम लोग समझेंगे आखिर योगा दिवस मनाया क्यों जाता है, इसकी शुरुआत कब हुई और इसकी प्रत्येक साल थीम रखी जाती है, तो इस साल की इसकी थीम क्या है, ठीक है, और इसको क्यों मनाया जाता है और पहली बार इसे क्यों मनाया गया था और इसका दैनिक जीवन में क्या महत्व है, योग से क्या लाभ होंगे, इन सब बातों की चर्चा इस वीडियो में हम लोग करेंगे। तो बने रहिए वीडियो और वीडियो को देखते रहिए। और आज है योगा दिवस, इसी अवसर पर यह वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करें, ठीक है। तो शुरू करते हैं। देखिए आज क्या है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस यानी कि इंटरनेशनल योगा दिवस, इसका नाम है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस और इसे मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 21 जून को 2015 से, ठीक है। और इसकी शुरुआत कैसे हो गई, तो देखिए 2015 में भारतीय प्रधानमंत्री यानी कि प्रधानमंत्री मोदी ने यूएन में गुहार लगाई, मतलब यूएन में प्रधानमंत्री मोदी के पहल से 2015 में यूएन यानी कि यूनाइटेड स्टेट ने यूएनओ के द्वारा इसे स्टार्ट किया गया International Yoga Day को 2015 से। इसका उद्देश्य यानी कि क्यों मनाया जाता है इसे, तो देखिए दुनिया भर में योग से होने वाले लाभों को बताने के लिए, इसके महत्व को दूसरों को बताने के लिए, समझाने के लिए इसे मनाया जाता है International Yoga Day. और इसे अगली बार मनाया जाएगा 21 जून 2022 को, ठीक है। इसका डेट फिक्स है, मतलब 21 तारीख को ही मनाया जाता है। और इस साल की इसकी थीम है योग के साथ घर पर रहें, यानी कि be with yoga be at home, यानी कि पिछले वर्ष भी यही थीम थी योगा एट होम, तो इस साल भी थीम वही रखी गई, क्योंकि कोरोना का काल है, बाहर तो निकलना नहीं है, तो घर के अंदर ही स्वस्थ रहो, मस्त रहो और योगा करते रहो। अब देखिए अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की शुरुआत कब हुई, तो हमने बताया अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस शुरू करने की पहल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की थी। उन्होंने 27 सितंबर 2014 को यूएन यानी कि संयुक्त राष्ट्र महासभा में एक साथ मिलकर योग करने का आग्रह किया और इनके आग्रह करने के बाद संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 11 दिसंबर 2014 को इस प्रस्ताव को स्वीकार किया और अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाने की शुरुआत हुई, ठीक है। कोई भी अगर अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनवाना हो तो पहले देखिए इंटरनेशनल की बात आ गई तो इंटरनेशनल तौर पे मतलब इंटरनेशनल लेवल पे होगा तो यूएन में इसको पहले इसका प्रस्ताव रखना पड़ेगा कि क्या मतलब मनाने के लिए कोई भी अगर अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाना हो तो यूएन में इसका प्रस्ताव रखना पड़ेगा और यूएन की सहमति मिल जाती है तभी मनाया जाता है इंटरनेशनल कोई भी डे। अब देखिए अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को ही क्यों मनाया जाता है, क्यों ना 22 जून को मनाया जाता है या फिर 25 मई को किसी और दिन मनाया जाता, आखिर 21 जून को ही क्यों मनाया जाता है, तो इसके पीछे का कारण समझिए। देखिए योग दिवस 21 जून को इसलिए मनाते हैं क्योंकि 21 जून को उत्तरी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन होता है, ठीक है। सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है, 21 जून को उत्तरी गोलार्ध में, जिससे ग्रीष्म संक्रांति भी कहते हैं। ग्रीष्म संक्रांति के बाद सूर्य दक्षिणायन हो जाता है और सूर्य के दक्षिणायन में होने का समय आध्यात्मिक सिद्धियों को प्राप्त करने के लिए भी उपयोगी होता है, इसीलिए 21 जून को ही मनाया जाता है योगा दिवस। अब देखिए अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2021 यानी कि क्या खास है इस बार तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस प्रत्येक वर्ष इस तरह इस वर्ष भी 21 जून को ही मनाया जाता है, यानी कि प्रत्येक वर्ष 2015 से 21 तारीख को मनाया जाता है, इस साल भी 21 को ही मनाया जा रहा है। हालांकि कोरोना वायरस महामारी की वजह से इसका आयोजन नहीं किया जाएगा। वर्ष 2020 की ही तरह इस वर्ष भी सभी लोग अपने घरों में रहकर योग दिवस मनाएंगे। इस वर्ष 21 जून 2021 को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाते हुए पूरे विश्व के 7 साल हो गए हैं। देखिए परीक्षा में पूछ सकता है कि अब की बार यानी कि योग दिवस जो मनाया गया चौथी बार मनाया गया, 7वीं बार मनाया गया। जोड़िए 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21 यानी कि 7वीं बार मनाया गया। और संपूर्ण विश्व ने योग को अपनी दिनचर्या में भी शामिल किया है 2015 के इस पहल होने के बाद। देखिए प्रथम योग दिवस कब मनाया गया? अब देखिए वर्ष 2014 में 11 सितंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 177 सदस्य देशों द्वारा 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाने की घोषणा की थी और 21 जून 2015 को प्रथम योग दिवस मनाया गया। इसी के साथ ही प्रथम योग दिवस का आयोजन आयुष मंत्रालय द्वारा 21 जून 2015 को दिल्ली में राजपथ पर किया गया। इस योग दिवस पर 2 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया गया। अब देखिए वो रिकॉर्ड कौन कौन से हैं। प्रधानमंत्री तथा 35,985 प्रतिभागियों ने एक साथ सबसे बड़ा योग सत्र एक ही सत्र में 84 देश के नागरिकों ने भाग लिया, यह वर्ल्ड रिकॉर्ड था। और दूसरा क्या था, 21 जून 2015 को ही विज्ञान भवन में संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए योग विषय पर 2 दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय संगोष्ठी की गई तथा इसमें भारत के साथ 13 देशों ने प्रतिभागियों में मतलब इस 13 देश के प्रतिनिधियों ने इसमें भाग लिया। ठीक है, यह 2 वर्ल्ड रिकॉर्ड बने थे। अब देखिए इसका थीम 2021 में क्या हमने बताया, yoga at home and yoga with family, यानी कि घर में सुरक्षित रहिए और परिवार के साथ योग कीजिए। और 2020 में भी यही मनाया गया था। ठीक है, और 19 का योगा का थीम था पर्यावरण के लिए योग, यानी कि योगा फॉर क्लाइमेट एक्शन। 2018 में इसकी थीम थी शांति के लिए योग, 17 में थी स्वास्थ्य के लिए योग और 16 में थी युवाओं को कनेक्ट करें इस योग से। और 2015 में यानी पहली बार योग की थीम थी yoga for harmony and peace. यह पूछा हुआ क्वेश्चन है कि पहली बार योगा का थीम क्या था, yoga for harmony and peace. ठीक है, तो इस वीडियो में आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों तक शेयर करें। आज है योगा दिवस और UPSSSC PET के लिए भी बैच स्टार्ट है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक लगी, वहाँ से जाकर भी UPSSSC PET GK यानी कि जनरल अवेयरनेस वाले टॉपिक से आप जुड़ सकते हैं। और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों तक शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।